नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मेरा नाम Adittee है and welcome back to the circle of life tarot. आज जो हम पिकअप पाइल करेंगे, हम एक एनर्जी चेकिंग करेंगे। जो इंसान जिनके बारे में आप सोच रहे हैं, आपका जो भी you know आप हस्बैंड वाइफ है, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है, रिलेशनशिप में है, ऑन अ ब्रेक है, नो कांटेक्ट है, हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि राइट now ये इंसान आपके लिए क्या फील करता है, आपको लेके उनके इरादे क्या हैं, आपकी तरफ उनका एक्शन क्या होगा in the next one month हम पकड़ के चलेंगे, और आपके रिलेशनशिप को क्या इन्फ्लुएंस कर रहा है। ठीक है, reading में जाने से पहले ये सब के साथ रेजोनेट नहीं होगा। पाइल नंबर टू या थ्री आप चेक करें। Thank you so much for your subscription. अगर आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो क्यों नहीं किया? अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो प्लीज़ do that. YouTube पे मुझे you know messages आते हैं, जो मेरे व्यूअर्स हैं ओनली फिफ्टी परसेंट के व्यूअर व्यूअर्स हैं जो you know जिन्होंने सब्सक्राइब किया है, तो बाकी के जो हैं please do subscribe, it is very important for me. Simple beauty tips जो मेरा दूसरा channel है, स्पेशली हमारी लेडीज़ के लिए, uh, कल जो है एक बहुत अच्छा मैं वीडियो अपलोड करने वाली हूँ, नवरात्रि स्पेशल। एक ऐसी चीज़ जो आप अपने फेस, हैंड्स और पैरों पे अगर यूज़ करोगे तो इंस्टेंट ग्लो, जैसे कि आपने कोई गोल्ड फेशियल किया है ऐसा टाइप का आपको ग्लो मिलेगा। और बहुत सिंपल चीज़ें हैं, ऐसी चीज़ें हैं जो शायद आप नवरात्रि में बना के खाते होंगे, वही चीज़ों को हम लेके जो है कुछ नया खुद के लिए करेंगे। तो अगर आप वो channel अब तक आपने नहीं सब्सक्राइब किया है तो प्लीज़ do subscribe, उसके डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आइए देखते हैं पाइल नंबर वन के लिए क्या है। Archangel Michael, my guardian angels and the universe, Holy Spirit and the divine, please give us exact messages which are in the highest good for pile number one. बाहर कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो दिन भर चलता है, फिर रिकॉर्डिंग के लिए टाइम नहीं मिलता, तो अगर डिस्टर्बेंस है तो I am really very sorry about that. Okay, तो आइए अब देखते हैं कि आपके जो इंसान हैं उनकी आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं। For pile number one please. Feelings, इरादे, एक्शन एंड आउटकम क्या होगा। ठीक है, let's clarify this. All right, what is affecting your love life? What is affecting your love life? जिनके बारे में हम पूछ रहे हैं ये आपके हस्बैंड हो सकते हैं, बॉयफ्रेंड हो सकते हैं, third party situation, on a break, जो भी आपका रिलेशनशिप है, status, it does not matter. हम सिर्फ जो है फाइंड आउट करेंगे कि ये आपके लिए क्या सोचते हैं राइट now और इनका जो है नियर फ्यूचर में क्या आउटकम होगा। ठीक है, ये उन लोगों के लिए पाइल है जो ऑन अ ब्रेक है, जिनका दिल टूटा है। अ, अगर आप मैरिड हैं तो शादी में आप सुखी नहीं हैं, अगर बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड है तो कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ें आपके रिलेशनशिप में हो रही है जहाँ पे आपका दिल टूटा है, आपके पार्टनर का दिल टूटा है और आप लोग जो हैं वेट एंड वॉच कर रहे हैं। या तो आपने एक दूसरे से ब्रेक लिया है या आप दूसरे एक दूसरे से आप बात नहीं कर रहे हैं। ये जो हार्ट ब्रेक है इसके कारण जो है आप बहुत बुरी तरह टूट चुके हैं, थक चुके हैं। अम, इतना आपको ये रिलेशनशिप में थकान महसूस हो रही है, एग्जॉशन महसूस हो रहा है कि आप फ़िलहाल ऐसे एटीट्यूड में है कि आपको जो है कुछ सॉरी आपको जो है कुछ करने की इच्छा नहीं हो रही है। अ, ना नंबर नाइन और टेन है यहाँ पे, तो you know it is almost some sort of a completion in the sense कि शायद ये रिलेशनशिप या तो आपके लिए ख़त्म हो चुका है या आप जो हैं ये डिसाइड कर रहे हैं नेक्स्ट स्टेप कि ये रिलेशनशिप के बारे में क्या करना है। ठीक है, what is affecting your love life right now? तो डिस्पेयर है, डबल टाइम जो है डिस्पेयर आया है। बहुत जो ये पाइल देख रहे हैं, अगर ये आपके साथ हो रहा है तो I am very very sorry. बहुत हर्ट फील हुए हैं आप, आपको you know आगे जो है सिर्फ अंधेरा दिख रहा है, समझ नहीं आ रहा है कि आप, आप क्या करना चाहते हैं। जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, जिनसे आप प्यार करते हैं, उनकी तरफ जो है आपको बहुत लॉयल फील हो रहा था, आपने उनको बहुत कुछ दिया, अ, सब कुछ जो था आपका शायद आपने उन पे निछावर कर दिया, लेकिन ये इंसान ने जो है शायद आपको कम्प्लीटली ब्लॉक कर दिया या आपको जो है टोटली कट ऑफ कर दिया है। अ, बहुत बार आई थिंक आप again energies can be exchange, but बहुत बार ऐसे हुआ है कि आपने ना उनका दरवाज़ा खटखटाया है इन द सेंस कि you know क्या हुआ, क्या गलती हो गई, क्या हम फिर से रिकनसाइल कर सकते हैं। ये इंसान ने शायद आपको WhatsApp पे, सोशल मीडिया पे काफ़ी दफ़ा ब्लॉक किया है और इसके कारण जो है you know आपके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम है। पावर्टी है यहाँ पे, या तो पैसे का प्रॉब्लम हो सकता है या इंसान जो है आपको जो है प्यार के लिए ये इंसान ने आपको भूखा रखा है। आप ने जितना इनके लिए प्यार निछावर किया है, जितना आपने इनके लिए किया है, उतना ये इंसान ने जो है आपको रिटर्न में नहीं दिया है। रिलेशनशिप में होके भी आपको लगता था कि आप अकेले हैं, टाइम आपको इन्होंने नहीं दिया है, आपको ऐसा हर वक्त फील कराया है कि ये आपकी ज़रूरत है, ये प्यार, ये रिश्ता, ये उनकी ज़रूरत नहीं है। बहुत सैड लग रहा है मुझे। एक्सपेक्टेशंस है तो शायद एक जो इंसान है ये रिलेशनशिप में उसकी जो रिलेशनशिप से जो एक्सपेक्टेशंस थी या चाहते थी वो बहुत ज़्यादा थी और शायद दूसरा इंसान ये पूरा नहीं कर पाया, इसके लिए भी जो है रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो सकती है। वापस टेन नंबर का कार्ड है यहाँ पे। एंड टेन नंबर का कार्ड है। Number ten is all about completion. So I think आपको कहीं ना कहीं ऐसे लग रहा है कि ये रिलेशनशिप जो है आपका ख़त्म हो चुका है। ये उन लोगों के साथ है जिनके साथ शायद आपकी जो शादी है वो शायद शादी टूट गई होगी, या आप लोग जो हैं शादीशुदा हैं, या आप चाहते हैं कि इनके साथ शादी हो लेकिन वो शायद थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है। जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो काफ़ी सख्त इंसान लगते हैं, हर चीज़ जो है कंट्रोलिंग वाले इंसान है और हर चीज़ जो है वो अपनी तरह से ही चाहते हैं। It is safe for you to love है एंड वर्थ वेटिंग फॉर है। आ, आगे जाके देखते हैं ये रिलेशनशिप में कैसे आता है। शायद आप जो है आपको लगता है कि ये इंसान जो है ये आपके लिए बने हुए हैं और आपको जो है इनके लिए वेट करना है। ये इंसान ने शायद आपको कहीं ना कहीं ऐसा एज अ फ्रेंड ये इंसान आपके लाइफ में आए होंगे, आपको बहुत मदद की होगी। इनके साथ जो है आपको जो in the beginning of the relationship I think जिस ढंग से आप प्यार चाहते थे या जिस ढंग से आप अटेंशन चाहते थे वैसा अटेंशन ये आदमी ने आपको दिया। ये इंसान ने आपको फील कराया कि you know प्यार में रहना जो है वो इट इज़ वेरी कि उन्होंने आपको ऐसा आश्वासन दिया था maybe at the start of the relationship कि वो आपके साथ हमेशा रहेंगे, लेकिन आई थिंक एक्सपेक्टेशंस के कारण जो है प्रॉब्लम हो गई है। uh, ये इंसान की आपकी तरफ फीलिंग्स क्या है? नंबर ट्वेंटी का कार्ड है यहाँ पे। आप या आपके पार्टनर स्कॉर्पियो हो सकते हैं। अगर आपके रिलेशनशिप में ब्रेकअप हुआ है तो ये इंसान जो है आपकी तरफ आना चाहता है। एट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है यहाँ पे। कुछ गुड न्यूज़ लेके आपके पास आना चाहते हैं, कम्युनिकेट करना चाहते हैं। जो अंधेरा हो, हो गया था आपके रिलेशनशिप में वो अंधेरे से निकल के कुछ ऐसी चीज़ करना चाहते हैं जहाँ पे you know आपको लगे कि ये क्या चमत्कार हो गया है। आपके लिए फीलिंग्स क्या है? सेक्सुअली आपके लिए काफ़ी अट्रैक्टेड है। बहुत जल्दी आप लोग ये रिलेशनशिप में बढ़ गए थे। कहीं ना कहीं ऐसा भी लगता है कि ये इंसान जो है उनको ऐसा लगता है कि जो आप ये रिलेशनशिप से चाहते हैं वो सच्चाई में इस दुनिया में जैसी आपका सिचुएशन है या जैसा उनका सिचुएशन है उसमें ये पॉसिबल नहीं हो सकता। लेकिन अगर रिकन्सिलिएशन का पूछ रहे हैं तो I think around Diwali time reconciliation हो सकता है। ये इंसान जो है आपके साथ डेफिनेटली रिकन्सिलिएशन चाहते हैं, चाहते हैं कि जो सही है वो रिलेशनशिप में हो, पेशेंटली वेट कर रहे हैं चीज़ें सही होने के लिए।
रीबर्थ हो सकता है आपके रिलेशनशिप का। ये इंसान जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनको जो है आपके लिए ये रिलेशनशिप में जो सही है उनको वही करना है। डिवाइन टाइमिंग का वेट कर रहे हैं। आपकी तरफ ज़रूर उनका you know चाहते हैं कि आपकी तरफ आए, लेकिन I think वो जो है डिवाइन टाइमिंग के लिए डेफिनेटली वेट कर रहे हैं। आपकी तरफ जो है उनके इरादे क्या हैं? फोर ऑफ कप्स की एनर्जी है यहाँ पे। ये इंसान जो है इमोशनली आपसे काफ़ी अटैच्ड है। इनके लाइफ में अगर कोई और भी अगर इंसान है या कुछ और भी अगर चीज़ें हैं तो उनको उनसे कुछ लेना देना नहीं है। आपकी तरफ आना चाहते हैं, चाहते हैं कि जो भी चीज़ें उनको पीछे बांध के रखे हुए हैं वो सब चीज़ों को जो है छोड़ के ये आपकी तरफ आए। अगर ये कोई इंसान अगर कोई और रिलेशनशिप में है तो इनको वो रिलेशनशिप में अच्छा नहीं लग रहा है, बोर्ड लग रहा है उनको। अपनी स्टेबिलिटी के लिए इन्होंने काफ़ी काम किया है, you know financial stability के लिए बोलो या अपने वर्क के लिए, बिजनेस के लिए, अपने खुद को पैरों पे खड़े रहने के लिए इंसान ने जो है खुद के लिए काम किया है। अब जो है ये इंसान आपकी तरफ आना चाहते हैं। इमोशंस जो उन्होंने आपको दिखाई नहीं थी वो इमोशंस जो हैं आपको दिखाने के लिए ये तैयार हैं। आप उनके लिए काफ़ी प्रेशियस हैं, चाहते हैं कि जो भी इन्होंने गलती की थी या जिस ढंग से अगर इन्होंने आपसे बुरी तरह बिहेव किया था तो वो चेंज ला, लाना चाहते हैं। डेफिनेटली जो भी आपके रिलेशनशिप में टेंशन था वो टेंशन को छोड़ के जो है ये इंसान आपकी तरफ आना चाहते हैं। कामर वाटर्स की तरफ आना चाहते हैं। अगर आपको ऐसे लगता है कि आपके रिलेशनशिप में काफ़ी बार ना जैसे कि सुनामी के जैसे चीज़ें होती हैं, एकदम से चीज़ें बहुत अच्छी हो गई, फिर एकदम से सब शांत हो गया, एकदम से बहुत झगड़ा हो जाता है, गुस्सा हो जाता है, एक दूसरे को ब्लॉक कर देते हैं और फिर जो है चीज़ें एकदम से ठीक हो जाती है। ये सब जो है ये इंसान चेंज करना चाहता है। उनके इरादे यही हैं कि आपकी तरफ आए। अगर आप जो लोग जो है लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में हैं, जो एट ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड भी जो you know eight of wands also represents that you know you could be in a long distance relationship. ये इंसान आपकी तरफ डेफिनेटली आना चाहता है, मे बी ट्रैवल करके आएगा, लेकिन आप के साथ जो भी चीज़ें टूटी हैं या जो भी चीज़ें ख़राब हुई हैं, ये इंसान जो है डेफिनेटली आपकी तरफ आना चाहता है। तो जी हाँ, ये उन लोगों के लिए भी आ, हो सकता है जो लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में है, पैसों के लिए, काम के लिए, फैमिली के लिए अलग हुए हैं, या तो माता-पिता की एक्सपेक्टेशन होंगी, या जहाँ पे जॉब चाहिए था वहाँ जॉब नहीं मिला इसीलिए कहीं और जॉब के लिए जाना पड़ा। ये सब चीज़ों को you know fulfil करने के लिए इंसान जो है दूर चले गए हैं। इसीलिए डिवाइन आपको यही कहता है कि it is worth waiting for. ये इंसान के लिए आप वेट करें because it is safe for you to love. ये इंसान के आपके लिए जो है एक्शंस क्या होंगे।
सेवन ऑफ वॉन्ड्स है और स्ट्रेंथ है। तो सेवन ऑफ वॉन्ड्स जो है वो you know it is all about not giving up, it is all about जो है उसके लिए जो मैं खड़ा रहूँगा। आप या आपके पार्टनर लियो हो सकते हैं, जैसे मैंने कहा स्कॉर्पियो हो सकते हैं। ये इंसान जो है टीचर हो सकते हैं, कॉलेज में पढ़ा सकते हैं, पब्लिक स्पीकिंग में हो सकते हैं, लेकिन ये जो इंसान है बहुत हिम्मत दिखा के जो है आपकी तरफ आएंगे, आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, चाहते हैं कि आपकी तरफ आए, बहुत हिम्मत दिखा रहे हैं। जो भी इनके लाइफ में प्रॉब्लम्स थी वो प्रॉब्लम्स को ये जो है कॉन्कर करके आपकी तरफ आना चाहते हैं। जो भी चैलेंजेस इनके लाइफ में थी वो चैलेंजेस को कॉन्कर करके जो है फाइनली उनको जो है ना किरण दिख रही है कि रोशनी दिख रही है कि ये इंसान जो है डेफिनेटली आपकी तरफ आएंगे। इनके जो एक्शन है ये इंसान जो है आपकी तरफ ज़रूर आएंगे और आ, आपको जैसे ना एक शौक होगा, अनएक्सपेक्टेड न्यूज़ होगी कि ये इंसान आएंगे, बहुत मैजिकल तरीके से आएंगे। अगर you know या तो जॉब के कारण ये अलग हैं या पैसों के लिए कुछ प्रॉब्लम है, तो जो भी आपकी प्रॉब्लम्स थी वो प्रॉब्लम्स को जो है ये इंसान पीछे छोड़ के आएगा। ये इंसान जो है ये माउंटेन के ऊपर खड़ा है and he is now ready to take that jump for you. उसके लिए जो हिम्मत चाहिए थी ये इंसान ने वो हिम्मत जुटा दी है। ये इंसान जो है डेफिनेटली आपकी तरफ ज़रूर ज़रूर आएंगे। नियर फ्यूचर में आउटकम क्या होगा? टू ऑफ पेंटिकल्स है यहाँ पे एंड फाइव ऑफ एयर है, तो I think ये इंसान आपकी तरफ ज़रूर आएंगे, आपका रिकन्सिलिएशन ज़रूर होगा। uh, लेकिन ये इंसान जो है इनकी जो प्रॉब्लम्स हैं फ़िलहाल अगले एक दो महीने के लिए ये प्रॉब्लम्स जो इनकी लाइफ में है वो रिजॉल्व नहीं होने वाली हैं। कोशिश कर रहे हैं कि ये इंसान आगे मूव हो, आपकी तरफ आए। जो भी you know tension है या जो भी चीज़ें जो नो विन सिचुएशन में इंसान फंसे हैं या जो भी इनके लाइफ में गलत हुआ था जिनके कारण you know इनको ऐसे लाचारी जो लग रही थी, ये सब चीज़ें ये चेंज करके आपकी तरफ आना चाहते हैं। फ़िलहाल ये इंसान जो है अगर आप हंड्रेड परसेंट कमिटमेंट चाहते हैं तो शायद ये आपसे और थोड़ा टाइम मांगेंगे, because इनको जो है फंसे हुए हैं कहाँ पे काफ़ी चीज़ें जो हैं इनको राइट now संभालनी है। हिम्मत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, ये गिव अप नहीं कर रहे हैं और ये चाहते हैं कि आप उनको सपोर्ट करें। Very nice pile number one. अगर राइट now आपका दिल टूटा है, आप थक चुके हैं, आपने एक दूसरे से ब्रेक लिया है, तो ये इंसान आपके बारे में सोचता है, फिजिकली आपके लिए बहुत बहुत अट्रैक्टेड है, पेशेंटली वेट कर रहे हैं, आपकी तरफ आएंगे to move towards calmer waters. इनके एक्शन जो हैं बहुत हिम्मत लेके ये इंसान आपकी तरफ ज़रूर आएंगे। आप प्लीज़ वेट करें, मैनिफेस्ट करें, प्रेयर करें, जो भगवान में आप बिलीव करते हैं उसमें जो है आप you know कुछ just stay positive because this person is going to come. इनके प्रॉब्लम्स ख़त्म नहीं होने वाली हैं, लेकिन uh, इन्होंने अब ऐसा डिसाइड किया है कि जो भी मेरे प्रॉब्लम्स हैं वो प्रॉब्लम्स तो ख़त्म नहीं होंगी, लेकिन प्रॉब्लम्स के कारण जो है मैं आपका साथ नहीं छोड़ना चाहता या मैं आपको नहीं खोना चाहता। तो ये आपकी तरफ आएँगे, आपको बताएँगे कि you know मेरे लाइफ में ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स हैं, क्या आप मेरा सपोर्ट करोगी, क्या आप ये प्रॉब्लम्स के साथ मुझे एक्सेप्ट करोगी, बिकॉज मैं जो है आगे जाके या तो आपसे शादी करना चाहता हूँ या जो है मैं आपके साथ रहना चाहता हूँ। कहीं ना कहीं आपको लगता है कि इंसान के लाइफ में इतने प्रॉब्लम्स हैं, मैं ये इंसान के लिए वेट करूँ ना करूँ। तो डिवाइन आपको यही कहता है worth waiting for and it is safe for you to love. तो आई थिंक ये इंसान के लिए जो है आप ज़रूर वेट करें, आपके लिए अच्छा होगा। uh, जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं this person really loves you. ये इंसान जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनकी तरफ से कुछ मैसेजेस अगर आपके लिए हैं तो हम वेरी क्विकली वो देखते हैं। Hope is not getting too late for a hope it's not getting too late for our union. ये इंसान जो है डर रहे हैं कि इनको ऐसे लगता है कि ये कहीं तो भी फंसे हुए हैं, कुछ काम में फंसे हुए हैं, थर्ड पार्टी हो सकती है जो भी, तो ये डर रहे हैं और विश कर रहे हैं कि आ, कि you know आप लोगों के यूनियन में शायद उनकी तरफ से ज़्यादा देरी ना हो। What you say is the truth. I am sorry that I can't, I am sorry that I can't face it. तो आई थिंक आपने जो है इनको इनकी सच्चाई जो है, सिचुएशन की जो सच्चाई है उसके बारे में बताया होगा, जो ये गलतियाँ कर रहे थे आपने उनके बारे में इनको बताया होगा, और ये तो आपको यही कहना चाहते हैं कि जो आप कह रहे थे वो सही है, लेकिन आ, वो जो है इसको फेस करने के लिए तैयार नहीं थे। Remembering a happy times, wish we were together. आपको ये इंसान काफ़ी मिस करते हैं। एंड लास्ट कार्ड जो है हमारे पास, I go quiet because I have no answers to question to your questions about our future. तो आई थिंक आपने जो है काफ़ी एक्सपेक्टेशंस रखी हैं इनके लिए, अ, चाहते हैं कि ये थर्ड पार्टी छोड़ के आपके पास आए, जॉब की you know तबादला लें, कुछ तो ऐसा करे कि आप लोग यूनियन में आए। और जब आप इनको क्वेश्चन करते हैं, जब आप उनको फ्यूचर के बारे में पूछते हैं, तो ये इंसान शायद चुप हो जाते हैं और इससे शायद आपको और गुस्सा आता है। तो ये इंसान आपको ये कहना चाहते हैं कि ये इसीलिए चुप हो जाते हैं बिकॉज जो आप क्वेश्चंस फ्यूचर के बारे में इनसे पूछते हैं, राइट नाउ उनके इनके पास कोई आंसर्स नहीं है। पाइल नंबर वन, ये इंसान जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं डेफिनेटली जो है आपसे प्यार करते हैं, आपके साथ यूनियन में आना चाहते हैं। थोड़ा सा आप पेशेंस रखें, थोड़ा सा इनको सपोर्ट दिखाएं और I think आप लोग जो हैं बहुत जल्द यूनियन में आ जाएंगे। अगर ये आपके साथ रेजोनेट होता है तो please do like, share, comment and subscribe to my channel. Tarot reading चाहते हैं पर्सनल तो उसके डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। टैरो सीखना चाहते हैं तो उसके डिटेल्स भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। As always please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get and I will see you in your next reading. Thank you so much. आदाब, सत श्री अकाल, मेरा नाम Adittee है and welcome back to the circle of life tarot. जिन लोगों ने पाइल नंबर टू चूज़ किया था, सॉरी, ये वाला पेंडुलम, आइए देखते हैं जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं ये इंसान आपके बारे में क्या फील करते हैं। आप रिलेशनशिप के कुछ कोई भी लेवल पे हो सकते हैं, on a break, third party, boyfriend, girlfriend, just best friends, husband and wife, long distance relationship. हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि ये इंसान जो है इनके आपके लिए ट्रूएस्ट फीलिंग्स क्या हैं, uh, इनके आपकी तरफ इरादे क्या हैं, अगले एक महीने में जो है एक्शन क्या लेंगे और आउटकम क्या हो सकता है। सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा, अगर नहीं होता है तो पाइल नंबर वन या पाइल नंबर थ्री चूज़ करें। अगर आपकी सिचुएशन के लिए पर्सनल रीडिंग चाहते हैं तो please contact me for a private reading. मेरे साथ टैरो सीखना चाहते हैं उसके लिए भी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। जो मेरा ब्यूटी चैनल है simple beauty tips by Adittee, उस पर जो है अगले एक या दो दिन में जो है मैं एक नवरात्रि स्पेशल या ये जो दिवाली स्पेशल के लिए कुछ एक ऐसा पैक, फेस पैक स्क्रब मैं आपको इंट्रोड्यूस करूंगी जो आपने अभी तक नहीं देखा होगा। एक बार अगर आप यूज़ करोगे तो आपको लगेगा कि आपने बहुत महंगा वाला you know gold type facial किया है। ये आपके फेस, हैंड्स और पैरों के लिए है। जो भी आपकी स्किन टाइप है, जो भी आपका स्किन कलर है, इतना ग्लो आपके फेस पे आएगा कि आप हैरान रह जाओगे। उसके लिए आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वो वीडियो के लिए वेट करना है। होपफुली अगले कल या परसों तक वो वीडियो अपलोड हो जाएगा। Archangel Michael, my guardian angels and the universe, Holy Spirit and the divine, please give us exact messages which are in the highest good for pile number two. All right, आइए देखते हैं आपके जो पार्टनर हैं जिनसे आप प्यार करते हैं वो आपके बारे में क्या सोचते हैं। All right, for pile number two please. उनके फीलिंग्स, उनके इरादे, उनके आपकी तरफ एक्शंस, And future outcome. ठीक है, ऑल राइट। <clears throat> आपके लव लाइफ को क्या इन्फ्लुएंस कर रहा है, आपके रिलेशनशिप को क्या इन्फ्लुएंस कर रहा है, ये जो है हम अगले एक महीने के लिए ही देखेंगे। House, okay, and last romance angels. Okay, pile number one, आपके जो कार्ड्स हैं वो, सॉरी पाइल नंबर टू, आपके जो कार्ड्स हैं वो देख के मुझे ऐसे लगता है कि आ, आप जो है ये उन लोगों के साथ रेजोनेट होगा जो थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं। ठीक है, आ, आपके जो इंसान हैं उनकी आपके लिए फीलिंग्स क्या हैं। ये इंसान जो है आपको बहुत, यू मैंने आई थिंक आप जो है उनको बहुत प्यार करते हैं, आप जो है उनमें बहुत टाइम इन्वेस्ट करते हैं, आपने जो है उनको इस तरह का प्यार दिखाया है, इस तरह के इमोशंस दिखाए हैं कि उनको जो है ये दुनिया का सबसे लकी इंसान लगता है। आ, आप आपके कारण उनको लगता है कि उनकी जो भी इच्छाएँ थी ज़िंदगी में एक पार्टनर में जो चाहिए हैं वो उनको डेफिनेटली मिल गई हैं। लेकिन जो है यहाँ पे क्लियरली जो है मुझे थर्ड पार्टी का सिचुएशन यहाँ पे दिख रहा है। आ, आप जो है आपके पार्टनर, अगर आप शादीशुदा हैं और आप की सिचुएशन में थर्ड पार्टी नहीं है तो आप third party can be anybody then you know your in laws हो सकते हैं, सिस्टर इन लॉज हो सकते हैं, वर्क कलीग जो भी हो सकते हैं, लेकिन आपके जो पार्टनर हैं वो आपके लिए बहुत प्यार करते हैं, आप जो है उनके लिए विश फुलफिलमेंट है। आप में जो है उनको लगता है कि you know Kohinoor हीरा मिल गया है, सब कुछ आपके सामने फीका है उनके लिए, बहुत खुश है वो, उनको खुद बिलीव नहीं होता है कि आप जैसा इंसान जो है वो उनके लाइफ में आया है। लेकिन कहीं ना कहीं जो है मे बी आप जो है इकट्ठा ऑफिस में काम करते हैं, ऑफिस रोमांस हो सकता है आप लोगों का। आ, आपने जो है आ, इनके साथ you know जैसे अब कैसे मैं आपको एक एक्सप्लेन करूँ कि आपके साथ जो प्रैक्टिकली जो आ, प्यार है या प्रैक्टिकली जो रोमांस होता है या जो प्रैक्टिकली जो एक्सपीरियंस करते हैं love romance you know dates पे जाना, ये सब शायद ये इंसान ने आपके साथ एक्सपीरियंस किया है और आपने जो है इनको इस ढंग से प्यार दिया है कि ये कम्प्लीटली जो है आपके साथ इन लव हैं, आपके साथ ये रिलेशनशिप डेफिनेटली कंटिन्यू करना चाहते हैं, आपके साथ ये जो है डेफिनेटली इंजॉय करना चाहते हैं। आप ऑफिस रोमांस भी हो सकता है, इकट्ठा आप प्रोजेक्ट्स पे काम कर सकते हैं, या तो you know आप बिजनेस पार्टनर्स हैं, कॉलेज में इकट्ठा पढ़ते हैं या स्टूडेंट्स भी हो सकते हैं। आपने जो है इनको लिटरली ये जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं आपने इनको मैनिफेस्ट किया होगा, you know पूजा पाठ, जिस भी चीज़ में आप बिलीव करते हैं वो सब चीज़ें आपने की हैं, पॉजिटिव थिंकिंग, ताकि आप इन ये इंसान आपके लाइफ में आए। आपने जो है इनको बहुत बहुत प्यार दिया है, अपना हाथ जो हार्ट जो है, अपना दिल जो है उन्होंने आपने लिटरली निकाल के जैसे ना उनको दे दिया है। आप जो हैं उनके लिए बहुत गुड लुकिंग हैं, बहुत माने उनको लगता है कि आपके जैसा कोई इंसान ही नहीं है। जिस ढंग से आप बात करते हैं, तैयार होते हैं, खुद को प्रेजेंट करते हैं, ये इंसान जो है completely you know in awe of you कि उनको ऐसा लगता है कि कोई हूर की जो परी है वो उनको मिल गई है। कहीं ना कहीं ये इंसान आपके साथ जेलस भी हो सकते हैं, आपको शायद अटेंशन काफ़ी मिलता है, लोगों लोग जो है आपको काफ़ी सराहते हैं, देखते हैं, उसके कारण जो है थोड़ा सा मुझे यहाँ पे एनवी का भी कार्ड दिख रहा है, या ये इंसान जो है थर्ड पार्टी सिचुएशन में है और उसके कारण जो है थोड़ा सा शक, थोड़ा सा चिड़चिड़, थोड़ा सा एनवी जो है ये आप लोगों के रिलेशनशिप में डेफिनेटली मुझे दिख रहा है कि जहाँ पे जो है जलन होती है एक दूसरे को लेके। ये इंसान की जो है आपकी तरफ इरादे क्या हैं? अगर प्रेगनेंसी ऑलरेडी नहीं है ये रिलेशनशिप में तो शायद प्रेगनेंसी हो सकती है। आ, ये इंसान जो है आपकी तरफ पैशनेटली बढ़ना चाहते हैं। ये इंसान जो है आपके साथ एक फिज़िकल रिलेशनशिप बनाना चाहते हैं। आपको देख आपको देख के ये इंसान को लगता है कि आपके पास सब कुछ है, दौलत है, पैसा है, लुक्स है, एवरीथिंग जो चाहिए है वो आप में है। आप में ये इंसान जो है अबंडेंस देखते हैं। अम, उनको ऐसा लगता है कि you are everything that they always wanted in a person. आपने जो है इनके लिए काफ़ी पेशेंटली वेट किया है। अ, ये इंसान जो है डेफिनेटली आपकी तरफ आना चाहते हैं। अगर ये इंसान ने अब तक आपको प्रपोज नहीं किया है, ऐसा कोई इंसान है जिनके बारे में आप सोच रहे हैं कि ये इंसान आए, ऑफिस में आप एक दूसरे से बात करते हैं, कहीं ना कहीं आपको शक हो रहा है कि ये इंसान शायद आपसे प्यार करता है, तो ये इंसान जो है डेफिनेटली आपकी तरफ आएंगे, आपको प्रपोज करेंगे, आपके साथ जो है कुछ ना कुछ फिजिकल चाहते हैं, आपके लिए बहुत बहुत अट्रैक्टेड है ये इंसान। अ, आपकी तरफ ट्रैवल करके आएंगे, अ, आपके साथ नया रिस्क लेना चाहते हैं, आपके साथ एक अफेयर में, एक रोमांस में डेफिनेटली ये इंसान जाना चाहते हैं। इनके यही इरादे हैं कि ये आपको जो है, अ, अपने वश में करे, लेकिन इनकी एनर्जी जो है वो कमिटमेंट वाली एनर्जी नहीं है, अ, आपके साथ सिर्फ इंजॉय करना चाहते हैं। ये इंसान की आपकी तरफ एक्शंस क्या होंगे? अ, आपका जो फ्रीडम है, ये इंसान जो है आपकी फ्रीडम जो है उसको कॉन्कर करना चाहते हैं। अगर आप इंडिपेंडेंट है, आप शादीशुदा नहीं है, तो ये इंसान जो है डेफिनेटली आपकी तरफ आना चाहते हैं। टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, लीब्रा की मुझे काफ़ी यहाँ एनर्जी दिख रही है, हर्मिट की एनर्जी है यहाँ पे एंड, अ, एरीज की भी एनर्जी है। अ, ये इंसान जो है, अ, आपको कम्प्लीटली अपने वश में करना चाहते हैं। अ, इनकी आपकी तरफ एक्शंस क्या होंगे? आना तो चाहते हैं आपकी तरफ, लेकिन थोड़ा सा डर रहे हैं। इनको श्योर नहीं है कि if you are ready to be in a commitment, या इनको श्योर नहीं है कि जिस ढंग से ये इंसान आपके साथ रिलेशनशिप रखना चाहते हैं वैसा आप रिलेशनशिप इनके साथ रख पाओगे। आपको सम सॉर्ट ऑफ ऑफर देना चाहते हैं, ऐसा ऑफर देना चाहते हैं जो शायद आपको बांध लेगा, जो, अ, जो आपको जो है इनकी तरफ खींचेगा। अ, बार बार मुझे यही दिख रहा है कि फाइनेंशियल यहाँ पे कुछ ना कुछ मुझे दिख रहा है, इन द सेंस कि ये इंसान जो है शायद आपके साथ बिजनेस करना चाहता है, शायद आपने इन, इनके लिए पैसे की मदद की है और उसके कारण भी जो है ये इंसान शायद आपकी तरफ आना चाहते हैं। अ, कहीं ना कहीं मुझे ये भी दिखता है कि आपका जो स्टेटस है या आपका जो लेवल है या जिस ढंग से आप जो हैं, अ, आपके पास दौलत है, व्हाटएवर दौलत कुछ भी हो सकती है, जिस ढंग आपके पास ऐसी कुछ एक चीज़ है जो ये इंसान चाहता है कि आप आ, उनके साथ शेयर करें। अ, आपकी जो लग्जरी देख के, जिस ढंग से आप रहते हैं, आपका रहना सहना, ये सब से ये इंसान काफ़ी आपकी तरफ अट्रैक्टेड है। ये इंसान जो है आपको अपनी तरफ डेफिनेटली खींचना चाहते हैं, चाहते हैं कि अ, या तो आप दोनों जो है फाइनेंशियल, अ, जैसे मैं क्या कहूँ, एक फाइनेंशियल वर्क बिजनेस में भी आप लोग इकट्ठा हो और उसके साथ जो है ये इंसान आपके साथ romantic passionate behaviour, you know romantic passionate sex based relationship में भी ये इंसान जो है आपकी तरफ बढ़ सकता है। Energies can be exchange here. In the near future अगर हम पूछें कि you know ये इंसान अगर आपकी तरफ आएगा और ये आपको प्रपोज करेगा या आपकी तरफ एक कदम आगे बढ़ाएगा तो आपके रिलेशनशिप में क्या हो सकता है? Tower, what is going in and what is coming out, what is going in and what is coming out. ये इंसान जो है ना मटीरियलिस्टिकली कुछ ना कुछ गेन्स या बेनिफिट्स आपके लिए चाहता है। अगर अब तक इसने आपसे पैसे नहीं लिए हैं तो ये ज़रूर आपसे पैसे मांगेगा, आ, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये इंसान चीट है, आप इस पे भरोसा कर सकते हैं। लेकिन I think ये इंसान ऑलरेडी कहीं फंसा हुआ है, या तो एंगेजमेंट हो गई है या इनकी शादी हो गई है, आ, इसीलिए जो है थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है। लेकिन ये इंसान जो है I think आपकी लाइफ में ना आपको एकदम से पैसे आए हैं, या तो माँ बाप से पैसे मिले हैं या आपको प्रमोशन मिला है या कुछ ऐसा हुआ है और ये इंसान को पता है और उससे जो है ये इंसान आपकी तरफ ज़्यादा और अट्रैक्ट हो गया है, because इनको ऐसे लगता है कि वो पैसों से इनकी कुछ नैया पार हो सकती है। I know this is a love relationship का रीडिंग है, लेकिन ओनली जो है यहाँ पे मुझे पैसे दिख रहे हैं, because आपके रिलेशनशिप में फ़िलहाल क्या हो रहा है तो हाउस है, अन अनएक्सपेक्टेड इनकम है एंड मेन फीमेल है। तो यहाँ पे मुझे और यहाँ पे भी यही दिख रहा है, वुमेन होल्डिंग हर हार्ट है एंड एनवी है। तो I think ये इंसान जो है आपसे ऑफ कोर्स रिलेशनशिप चाहता है, लेकिन वांट्स ऑल्सो कि आप उनको फाइनेंशियली हेल्प करें। नियर फ्यूचर में क्या हो सकता है, आप लोगों में थोड़ा सा कुछ ऐसा होगा uh, जिसके कारण शायद आप, ये इंसान शायद ऐसा कुछ आपको बोलेगा या ऐसा कुछ बताएगा जिसके कारण जो है आप नाखुश हो जाएंगे। आपको लगेगा कि ये इंसान ने सही बात नहीं की है, या तो पैसे के मामले में कुछ बोलेंगे, या आप कहेंगे कि ठीक है अगर आप चाहते हैं कि मैं आपकी लाइफ में इन्वेस्ट करूं या you know physically भी और पैसों के साथ भी, तो मुझे कुछ कमिटमेंट चाहिए है, तो ये इंसान जो है वो कमिटमेंट देने के लिए बिल्कुल भी तैयार नहीं है। ये स्टेबिलिटी देने के लिए क्वीन ऑफ अर्थ जो है यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स फिर से यहाँ पे you know earth sign है and it is again all about money, stability, finances.
आप जो हैं आपको यही ये कहीं ना कहीं ये रियलाइज़ होगा कि ये इंसान जो है इनकी आपकी तरफ जो चेंजेस हुए हैं या आपकी तरफ इनका बर्ताव में भी पैसों को लेके ही हुआ है और वो आपको I think अच्छा नहीं लगेगा। और इसके कारण जो है ये रिलेशनशिप में शायद आप ही समय लोगों, you will take more time, शायद आप ही समय लोगों लेंगे कि आपको ये रिलेशनशिप में आगे जाना है या आ, नहीं। अम, ये इंसान आप पे स्पाई करता है, आपका सोशल मीडिया इंटरनेट चेक करता है, आपके फ्रेंड से कनेक्टेड रहता है। कहीं ना कहीं ईर्ष्या बहुत ज़्यादा है आपको लेके, आपके गुड लुक्स को लेके, पैसों को लेके, स्टेटस को लेके ईर्ष्या काफ़ी है। ये इंसान जो है कम्प्लीटली आपकी चकाचौंध से, जो आपके नेचर में, आपके पैसे में, आपके उठने बैठने में ये इंसान जो है पूरी तरह जो है अट्रैक्टेड हो गया है। फ्यूचर में मुझे यही लगता है कि ये इंसान आपकी तरफ ज़रूर आएंगे, आपको प्रपोज करेंगे, आपको you know इस ढंग से बात करेंगे कि you know प्यार तो मैं आपसे करता हूँ, शायद हम बिजनेस भी स्टार्ट करेंगे या बिजनेस का कुछ प्रपोजल देके शायद फिजिकली भी आपसे कुछ you know expect करेंगे। एंड I think वो जो है आप रेडी नहीं होंगे। Again energies can be exchange here. आप या आपके पार्टनर वर्गो हो सकते हैं। आप जो है बहुत प्रैक्टिकली ये पूरे सिचुएशन के बारे में सोचेंगे और आप यही देखेंगे कि you know is this true love. अगले एक महीने में जो है मुझे लगता है कि आप यही जानने की कोशिश करोगे कि ये जो इंसान है ये आपका ट्रू लव है या नहीं है। एक्सप्रेस your love है एंड अट्रैक्शन है। तो ये इंसान जो है डेफिनेटली आपसे काफ़ी अट्रैक्टेड है। ये इंसान अपना प्यार जो है आपको डेफिनेटली एक्सप्रेस करेगा, आ, आपको अपने वश में लेना चाहता है। अगर आप कार्ड देखोगे तो ये इंसान जो है बस ये औरत को ऐसे जकड़ के टाइट पकड़ा हुआ है, लेकिन ये औरत जो है थोड़ी सी अनश्योर है कि मैं जाऊं या नहीं जाऊं। तो I think ये इंसान आपकी तरफ आएंगे और अगर आपकी लाइफ में अभी तक कोई नहीं है तो ऐसा कोई इंसान आ सकता है जिसके you know आपके जो आउटर जो है, जैसे आपकी जो फाइनेंसेस है, लुक्स है, जिस ढंग से आप बात करते हैं, वो सब से जो है अट्रैक्टेड होके आपकी तरफ आए हैं, या ऐसे इंसान हैं जो ऑलरेडी शादीशुदा हैं, आपने जो है उनको आ, आप उनको जो है सच्चा प्यार करते हैं, आपने जो है प्यार का उनको इजहार किया है और ये इंसान जो है उसका जो है थोड़ा सा अपॉर्चुनिटी ले सकते हैं। उनको ऐसा लगेगा ठीक है अगर ये मेरे से प्यार करती है और मुझे ऐसे ऐसे चीज़ों में मदद करती है तो मैं उसका मदद ले सकता हूँ। लेकिन I think आप काफ़ी होशियार हैं। आप जो है कुछ भी पैसे इन्वेस्ट करने से पहले या इमोशनली इनसे जो है इन्वॉल्व होने से पहले आप थोड़ा सोचें। अगले एक महीने में मुझे ऐसे ही लगता है कि थोड़ा सा आप ये प्यार के बारे में कंफ्यूज रहोगे कि ये रिलेशनशिप में आगे जाना है या नहीं, ये रिलेशनशिप की जो नींवें हैं उनको और पक्की करनी चाहिए हैं, ऐसा कुछ जो है आपके लाइफ में डेफिनेटली ज़रूर आएगा। So very quickly let's see ये इंसान की आपके लिए कोई मैसेजेस हैं क्या। I am feeling ready and will message you soon. तो I think बहुत जल्दी ये इंसान जो है आपको मैसेज करेगा। Feeling lost and confuse without you, ऐसी कुछ चीज़ें ये इंसान के लाइफ में है जहाँ पे I think उनको लगता है कि आप ही आप है जो इनको हर प्रॉब्लम से निकाल सकती हैं। लुकिंग एट योर फोटोज़, मैंने कहा था कि ये इंसान जो है आप पे स्पाई कर रहा है, तो this person is definitely looking at your photo. Ignoring what others are saying about our connection, तो I think ये थर्ड पार्टी सिचुएशन हो सकता है। एंड uh, ये इंसान जो है uh, शादीशुदा है, मे बी आप लोग बिजनेस इकट्ठा करते हैं या वर्क इकट्ठा करते हैं, लोग शायद बात कर रहे हैं एंड यही वो कहना चाहते हैं कि जो लोग हमारे बारे में बात कर रहे हैं, अपने आपके कनेक्शन के बारे में बात कर रहे हैं, वो इंसान जो है ही इज़ इग्नोरिंग दिस, इसके बारे में वो ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं। All in all I just feel कि थोड़ा सा टाइम ले ये रिलेशनशिप में इन्वेस्ट करने के लिए, इंसान के इरादे जो हैं पूरी तरह जाने। इतने रीडिंग में सारी क्लैरिटी नहीं आती है, पर्सनल रीडिंग चाहते हैं तो definitely you can contact me. Please do like, comment, share and subscribe. And अगर आप ब्यूटी uh, टिप्स के बारे में और जानना चाहते हैं तो Simple beauty tips को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much for watching. As always please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get and I will see you in your next reading. Thank you so much. आदाब, सत श्री अकाल, मेरा नाम Adittee है and welcome back to the circle of life tarot. ये जो है पाइल नंबर थ्री की रीडिंग है, जिन्होंने ये क्लियर क्वार्ट्ज का जो है पेंडुलम चूज़ किया था। रीडिंग में जाने से पहले ये सबके साथ रेजोनेट नहीं होगा, अगर नहीं होता है तो पाइल नंबर वन या पाइल नंबर टू देखें। अगर आप आपके सिचुएशन पे पर्सनल रीडिंग चाहते हैं तो please do contact me for a personal reading. Tarot सीखना चाहते हैं तो please do contact me, contact me. Details नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर अब तक आपने मेरा ब्यूटी uh, चैनल नहीं देखा है Simple beauty tips by Adittee, तो वहाँ जाएं। बहुत जल्द 200 Subscribers होंगे, बहुत अच्छा Giveaway है वहाँ पे। एंड uh, अगले दो दिन में मैं जो है हमारे लेडीज़ के लिए और अगर हमारे जेंट्स ट्राई करना चाहते हैं तो एक ऐसा गज़ब का नवरात्रि स्पेशल, दिवाली स्पेशल जो है एक ऐसा गज़ब का जो है स्क्रब कम पैक आपके साथ शेयर करूंगी। बहुत यूनिक है, ऐसी चीज़ें हैं जो हम शायद नवरात्रि के दिन खाते हैं, लेकिन उसको अगर हम एक मास्क या स्क्रब बना के हमारे फेस पे लगाएंगे तो हमारा फेस है, हमारे जो हाथ हैं, हमारे जो पैर हैं वो इतने सॉफ्ट, इतने ग्लोइंग हो जाएंगे जैसे आपने कोई महंगा वाला you know gold facial कराया होगा। तो अगर आपको वो देखना है तो I think कल या परसों तक जो है वो मैं डेफिनेटली अपलोड करूँगी Simple beauty tips by Adittee पे। All right, let's see for my Pile number three, आपके जो इंसान हैं वो आपके लिए क्या फील करते हैं। आपका रिलेशनशिप जो है कोई भी स्टेज पे हो सकता है, break, no contact, married, unmarried, third party situation. हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि आपके इंसान की आपकी तरफ फीलिंग्स क्या हैं, इरादे क्या हैं, आपकी तरफ एक्शंस क्या होंगे और आप दोनों के रिलेशनशिप का आउटकम क्या होगा। आउटकम जो होगा उसमें आपके क्या रिएक्शंस होंगे और उनके क्या रिएक्शंस होंगे जिनके बिना पे जो है आउटकम होगा। ये भी देखेंगे कि फ़िलहाल जो है ये रिलेशनशिप को क्या इफ़ेक्ट कर रहा है। All right, for my beautiful pile number three please, जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं वो आपके बारे में राइट नाउ क्या फील कर रहे हैं। All right, eight of swords, eight of swords है and ace of eight of air है and ace of air, air sign है यहाँ पे, जेमिनाई, लीब्रा, एक्वेरियस। आपके लिए उनके इरादे क्या हैं? वाओ, फोर ऑफ फायर है, फोर ऑफ वॉन्ड्स है एंड एस ऑफ कप्स हैं। आपके लिए एक्शन क्या लेंगे एंड नियर फ्यूचर आउटकम क्या होगा। बहुत पॉजिटिव कार्ड्स हैं pile number three, really really very nice. Taurus या लीब्रा हो सकते हैं, एयर साइन बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। ओके, आपके रिलेशनशिप को क्या अफेक्ट कर रहा है? Child, toil and labour, oh okay, romance angel से वेरी क्विकली देखते हैं। ये उन लोगों के लिए रेजोनेट हो सकता है अगेन जो ऑलरेडी शादीशुदा हैं या थर्ड पार्टी सिचुएशन में हैं या कुछ एक डिवोर्स्ड है, एक सेपरेटेड है और एक जो है मैरिड है। डबल चिल्ड्रन आया है यहाँ पे। ओके, बहुत स्पेसिफिक मैसेजेस हैं यहाँ पे। And from last but not the least from the pile number three, ओके, अब सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि शायद, अ, this could be the one है यहाँ पे, एंड यिन एंड यांग है, तो मुझे यही लग रहा है कि आप और आपके पार्टनर जो हैं शायद ट्विन फ्लेम सोलमेट की जर्नी में हो सकते हैं। ट्विन फ्लेम मुझे यहाँ पे ज़्यादा दिख रहा है बिकॉज फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है and again twin flame journey जो है आसान नहीं होती। अगर आपको नहीं पता ट्विन फ्लेम क्या है तो आप गूगल कर सकते हैं। अ, कम्युनिटी का कार्ड है यहाँ पे, टॉयल एंड लेबर का कार्ड है यहाँ पे, तो मुझे यही दिखता है कि, अ, ये इंसान जो है, अ, एक तो शायद आपके साथ ऑफिस में काम करते हैं, आप दोनों जो है फ्रेंड्स हैं, रिश्तेदारों के थ्रू आप दोनों का कांटेक्ट हुआ होगा। ये इंसान जो है, अ, आप दो हैं दोनों जो हैं एक यू नो एक पजल के दो पीसेस है जो इकट्ठा आके एक होल बन जाता है। एक दूसरे को आप जो है बहुत अच्छे से बैलेंस करते हैं। अगर एक दिन है तो दूसरा रात है, आप दोनों में जो है फ़र्क बहुत ज़्यादा है, लेकिन इवन देन आप दोनों जो है एक दूसरे को बहुत हैप्पी करते हैं। 22 नंबर है यहाँ पे, which adds up to 4, which is all about stability, strength, uh, foundation है यहाँ पे, रिलेशनशिप है, सपोर्ट है। एंड देन यहाँ पे फिर से जो है फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। अम, आपकी जो भी सिचुएशन है, आपका, अ, जो भी यू नो सोसाइटी में जो भी आपके रिलेशनशिप को या ये संबंध को नाम दिया गया है, लेकिन ये जो है डिवाइन के थ्रू आपका रिलेशनशिप है। एक दूसरे को आप बहुत स्टेबिलिटी देते हैं, अ, एक दूसरे को लेके जो है आपको मन में कोई डाउट नहीं है, कोई कंफ्यूजन नहीं है, लेकिन कुछ ना कुछ ऐसा है कि मे बी जो सोसाइटी है वो शायद आपके रिलेशनशिप को एक्सेप्ट नहीं कर रही है। राइट नाउ आपके रिलेशनशिप में क्या चल रहा है? अम, या तो आप एक विडो हो सकते हैं, या, अम, आपके लाइफ में ऐसा कुछ, या जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं उनके लाइफ में ऐसा कुछ हुआ है कि, अ, कुछ बैड न्यूज़ उनको मिली है, किसी की डेथ हुई है, या कोई बहुत ज़्यादा बीमार है और उसके कारण जो है एक इंसान बिल्कुल लाचार हो गया है। अ, I don't want to say this you know, but, uh, जैसे कार्ड्स आते हैं मुझे वो देखना पड़ता है। मे बी किसी के बच्चे हैं, बच्चों के कारण जो है कुछ प्रॉब्लम हुआ है, अ, बच्चा बहुत बीमार है या बच्चे को कुछ इशू है और उसके कारण जो है एक पार्टनर ने दूसरे पार्टनर को छोड़ दिया है। अम, I am sorry but you know, uh, जैसा दिखता है मुझे ऐसा ही पढ़ना है। मे बी बच्चों को लेके कुछ टेंशन है और उसके कारण ये रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम है। अम, बहुत you know बहुत उदास एनर्जी, डार्क एनर्जी मुझे यहाँ पे आ रही है, जहाँ पे मुझे ऐसे लग रहा है कि आपने जो है बिल्कुल होप जो है गिव अप कर दिया है। आपने ये रिलेशनशिप में बहुत कुछ दिया, ये रिलेशनशिप में आपने बहुत सपोर्ट किया, आपने गिव अप नहीं किया, लेकिन ऐसा है कि ऐसा दिखता है कि आपके पार्टनर ने शायद आपको आपके जो सर्कमस्टांसेस हैं वो सर्कमस्टांसेस के कारण जो है शायद आपके पार्टनर ने आपको छोड़ दिया है, लेकिन आपके पार्टनर जो हैं इसको लेके बहुत दुखी हैं। अगर आप ऑन अ ब्रेक हैं या आपके पार्टनर, आपको ऐसे लगता है कि आपके पार्टनर ने आपको सपोर्ट नहीं किया है, तो it has to do with children. बच्चों के कारण कुछ ना कुछ है। हर इंसान की स्टोरी अलग होती है, लेकिन बच्चों के कारण कुछ ना कुछ है। एंड टॉयल एंड लेबर है, तो आई थिंक पैसों का प्रॉब्लम हो सकता है, मेहनत या काम के लिए इंसान को आपको छोड़ के कहीं दूर जाना पड़ रहा है, या काम के कारण जो है ये इंसान आपको टाइम नहीं दे पा रहे, या इनकी जॉब छूट गई है और उसके कारण जो है ये इंसान को काफ़ी प्रॉब्लम है या काफ़ी स्ट्रेस है। Again energies can be interchange here, लेकिन ये जो है डेफिनेटली ट्विन फ्लेम सोलमेट की मुझे कनेक्शन दिख रही है। चिल्ड्रन यहाँ पे मुझे डबल दिख रहा है, तो आई थिंक बच्चों को लेके कुछ ना कुछ ज़रूर यहाँ पे प्रॉब्लम है। Pay attention to the red flags, और रेड फ्लैग्स मुझे यही दिख रही है कि you know आपके इर्द गिर्द कोई ऐसे लोग हैं जो ये रिलेशनशिप को के में कुछ प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकते हैं। आई डोंट थिंक आपके जो इंसान है, बिकॉज टैरो के कार्ड्स इतने पॉजिटिव हैं, तो आपके इंसान जो हैं मुझे नहीं लगता कि ये इंसान जो है खुद आ, कुछ कर रहे हैं। अगर थर्ड पार्टी सिचुएशन में भी हैं तो ये इंसान सिर्फ आपके हैं, आपको प्यार करते हैं। जितना हौसला, जितना जितनी शक्ति उनको आपसे मिलती है या आपके बारे में सोच के मिलती है, वो आई थिंक उनको कहीं और नहीं मिलती है। लेकिन जो है बच्चों के कारण या कुछ तो प्रॉब्लम ज़रूर है जिसके कारण ये रिलेशनशिप में प्रॉब्लम हो सकता है। This could be the one है यहाँ पे जिनके बारे में आप सोच रहे हैं। यही इंसान जो है आपके लिए बने हुए हैं, यही इंसान से जो है आपको कंप्लीट फील होगा, आपको होल फील होगा। यही इंसान है जिनसे जो है आप इमोशनली जो अगर आप बोलते हैं कि माय अदर हाफ जो है यही इंसान है जिनके बारे में आप पूछ रहे हैं, बिकॉज आप दोनों जो है यिन एंड यांग है, एक मैस्कुलिन एनर्जी है, एक फेमिनिन एनर्जी है, और जब वो इकट्ठा आती है तो जो है you know एक पूरा एक वन होल बनता है। आपकी जो पर्सनालिटीज़ हैं काफ़ी अलग हो सकती हैं, एक फायर साइन हो सकता है, एक वाटर साइन हो सकता है या एयर साइन हो सकता है, लेकिन आप दोनों जो है एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करते हैं, एक दूसरे को अलाइन करते हैं। जब एक दूसरे के साथ आप होते हो तो आपको लगता है कि सब कुछ सही है, जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो प्रॉब्लम्स होने के अलावा भी आपको लगता है कि सब कुछ सही है। Let's get to the tarot ये इंसान के फीलिंग्स आपके लिए क्या हैं? ये इंसान आपकी तरफ आने के लिए डर रहे हैं। ऐसा कुछ सिचुएशन है कि ना जैसे हम कहते हैं कि it is like a brain paralysis. ये इंसान आ, उनको ऐसे लगता है कि अगर आपकी तरफ आएंगे या आपकी तरफ आपको प्रपोज करेंगे तो कुछ ऐसा हो सकता है जिसके कारण जो है आपके लाइफ में प्रॉब्लम हो सकता है। इन्होंने जो है जैसे हम कहते हैं कि you know self imposed restriction है कि खुद ही इन्होंने दिमाग में ऐसा कुछ बनाया है। मे बी आपके बच्चे हैं, बच्चा बीमार है, कुछ आपके लाइफ में ऐसा प्रॉब्लम है, तो इन्होंने खुद ही जो है डिसाइड किया है कि नहीं, ये इंसान आपसे दूर हो जाएंगे या ये इंसान अगर आपके लाइफ में आएंगे तो जो है you know बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। कम्युनिटी वाले जो हैं, सोसाइटी वाले जो हैं, लोग वाले जो हैं, लोग जो हैं इर्द गिर्द वो बहुत बात करेंगे, आ, बहुत जैसे you know society में हाई हाई होएगी या कुछ ऐसी आ, ऐसी चीज़ें होंगी जैसे हम इंग्लिश में बोलते हैं no all the feathers will be ruffled, ऐसा कुछ होगा कि थोड़ा सा जो है कमोशन केओस हो सकता है। इसीलिए इंसान जो है आपकी तरफ आने में डर रहे हैं। चाहते तो हैं आपकी तरफ आए, आपको याद करते हैं, आपको ब्लेसिंग्स भेज रहे हैं, आपको पॉजिटिव वाइब्स भेज रहे हैं, मे बी टेलीपैथी से मैसेजेस भेज रहे हैं कि ये कि you know मैं आपके बारे में सोच रहा हूँ, आपकी तरफ आना चाहता हूँ, लेकिन आऊँ तो मैं कैसे आऊँ, ये इंसान नहीं कर पा रहे हैं। लेकिन ये जो इंसान है मेंटल क्लैरिटी ला रहे हैं, सोच रहे हैं कि आपकी तरफ कैसे आए। वो जो छलांग है, ये जो क्लाउड्स हैं या ये जो अंधकार है, ये अंधकार से जंप करके ये इंसान आपकी तरफ कैसे आए, ये वही चाहते हैं कि ये इंसान आपकी तरफ सब जो है mental you know mental fog जो है या जो स्ट्रेस है या वो टेंशन है, वो टेंशन को जो है निकाल के आपकी तरफ एक छलांग मार के ज़रूर आए। सॉरी, मेरे बच्चे पीछे मस्ती कर रहे हैं, ठीक है। आ, ये थी जो उनकी फीलिंग्स है राइट now आपके लिए। ये इंसान के आपके लिए इरादे क्या है? आ, बहुत ब्यूटीफुल इरादे हैं। ये इंसान जो है आ, आपके साथ शादी करना चाहते हैं। ये इंसान जो है आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपके साथ शादी करना चाहते हैं, आपके साथ सेलिब्रेट करना चाहते हैं, आपके साथ लाइफ एंजॉय करना चाहते हैं, आपके साथ घूमना चाहते हैं, गाने सुनना चाहते हैं, जो नॉर्मल लाइफ होता है, you know एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करें, एक दूसरे के साथ इकट्ठा रहें, ये इंसान जो है वो सब आपके साथ करना चाहते हैं। म्यूजिशियन हो सकते हैं ये इंसान जिनके बारे में आप सोच रहे हैं। बच्चों को you know music सिखाते होंगे, चिल्ड्रन है यहाँ पे, बच्चों के साथ कुछ कनेक्शन डेफिनेटली है इन ये इंसान का। बट ये इंसान जो है डेफिनेटली आपके साथ एक रिश्ता बनाना चाहते हैं।
सेलिब्रेट करना चाहते हैं आपके साथ, चाहते हैं कि जो उनकी जो प्रॉब्लम्स है वो प्रॉब्लम्स में आ, कुछ सोल्यूशन मिले ताकि वो आपकी तरफ आएँ। एस ऑफ कप्स की एनर्जी है। This person really loves you. आपको जो है आ, बहुत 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 आ, प्यार करते हैं, इमोशनली आप पे बहुत डिपेंडेंट है, इमोशनली आप पे, पे बहुत अटैच्ड है। शादी का कार्ड है यहाँ पे, न्यू लव का कार्ड है यहाँ पे। अ, आपको जो है ना वो एक अ, मोती समझते हैं और आपको वो छोड़ना नहीं चाहते हैं। सी हॉर्स की एनर्जी जो होती है बहुत पेशेंस वाली एनर्जी होती है। सी हॉर्स जो होता है, जो मेल एनर्जी होती है यहाँ पे, वो जो है अपने पेट में जो है अ, बच्चों को रखता है। The male sea horse is the sea horse that gets pregnant. ये ऐसा इंसान है जो अ, बहुत पेशेंटली आपके लिए वेट कर रहा है। बहुत नर्चरिंग एनर्जी है ये, बहुत प्यार वाली एनर्जी है। अ, आदमी हो के भी जो फेमिनिन जैसा you know एक माँ एक बच्चे को प्यार करती है, उस ढंग से ये इंसान आपके लिए केयर करते हैं। आपके को, को तोहफ़ा ज़रूर लाएँगे और ऐसा तोहफ़ा आपको देंगे, इच्छा है उनकी देने की कि आपको बिलीव नहीं होगा। ये इंसान आपकी तरफ ज़रूर आएँगे और आपको प्रपोज करेंगे। एक्शंस क्या है? एम्प्रेस की एनर्जी है यहाँ पे। अगेन अगर आप प्रेग्नेंट नहीं है तो शायद प्रेगनेंसी हो सकती है, लेकिन ये अबंडेंस की एनर्जी है, विश फुलफिलमेंट की एनर्जी है। जो बीज आपने सोए हैं वो एफर्टलेसली जो है उन पे रिजल्ट आएगा। ये इंसान जो है आपकी तरफ आना चाहते हैं, कमिटमेंट राइट नाउ नहीं कर पाएँगे, लेकिन ये इंसान डेफिनेटली आपकी तरफ आना चाहते हैं और ऐसा कुछ आपके साथ करना चाहते हैं ताकि ये पूरी लाइफ जो है उनकी आपके साथ होल हो जाए।
Sorry
गाइस ओके, तो पाइल नंबर थ्री, ये इंसान के आपके लिए इरादे क्या है, करेक्ट? ये इंसान जो है जैसे मैंने कहा आपकी तरफ आने के लिए डर रहे हैं, लेकिन आ, आपको स्पाई करते हैं, आप पे नज़र बनाए हुए रखे हैं, आ, कोशिश कर रहे हैं कि आपकी तरफ आए, आ, कुछ मैसेज आपको देंगे, मे बी कुछ सादा मैसेज करेंगे कि कुछ काम रिलेटेड मैसेज है, कोई बिजनेस रिलेटेड मैसेज है। अगर आप एक दूसरे से बात करते हैं तो कि you know कि आ, कुछ ऐसा मैसेज भेज सकते हैं कि you know work related हो सकता है, फ्रेंड रिलेटेड हो सकता है, ऐसा कुछ मैसेज आपको भेज सकते हैं। आपके साथ जो है कुछ क्रिएट करना चाहते हैं, लाइफ बनाना चाहते हैं आपके साथ। आपको जो है देख के इनको लगता है कि आप एक ऐसे इंसान हो जो इनको कंप्लीट कर सकता है। You are everything that this person wanted. Next one month में मुझे क्या दिख रहा है आप लोगों के रिलेशनशिप में? ये इंसान जो है आपसे शादी करना चाहता है डेफिनेटली, लेकिन राइट now circumstances ऐसी हैं, परिस्थिति ऐसी है कि ये इंसान जो है आपको कमिटमेंट नहीं देना चाहता, लेकिन ये इंसान जो है आपके साथ टच में रहना चाहता है, आपके साथ बात करना चाहता है, आप आपके साथ एक रिलेशनशिप में रहना चाहता है। आ, ये इंसान जो है आपकी तरफ आएंगे। आ, ये इंसान <laughs> डरते हैं आपसे, आपके सामने इनको लगता है कि ये बहुत छोटे हैं, उम्र में नहीं, लेकिन you know जिस ढंग से आप हैं, जिस ढंग से आप रहती हैं, जिस ढंग से आपने ये पूरी सिचुएशन में बिहेव किया है, उनको लगता है कि आप जो हैं बहुत ही मैच्योर लेडी हैं या आदमी हो सकते हैं, बहुत you know intelligent है, गुड लुकिंग है, और आपके सामने जो है इनको जो है बहुत बहुत छोटा लगता है। कहीं ना कहीं कुछ इन्फीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है इनको, कहीं ना कहीं डरते हैं आपसे कि कहीं आप जो है इनको मना ना कर पाए, लेकिन ये इंसान जो है आपकी तरफ आएंगे। I think आपको खोने का डर जो है वो ज़्यादा है आपको पाने के डर से, तो ये इंसान आपकी तरफ ज़रूर आएंगे। इनको लगता है कि आपके पास ऑलरेडी सब कुछ है और ये क्या आपको दे सकते हैं। इनको शायद आपके ट्रू फीलिंग्स की का पता नहीं है, या आपके लाइफ में ऐसा कुछ हुआ है जिसके कारण आपका ब्रेकअप हुआ है और उनको ऐसे लगता है कि ये आपके लिए गुड इनफ नहीं है, लेकिन ये आपकी तरफ ज़रूर आएंगे, मे बी एज अ सरप्राइज़ आएंगे, आपको एक अपॉलोजी देंगे, आपको एक माफ़ी मांगेंगे, आपको कहेंगे कि कुछ ना कुछ गलती हो गई। अगर आप ये सी हॉर्स को देखते हैं तो कैसे इसके सामने सिर झुका के खड़े हैं कि ठीक है, you know माफ़ माफ़ी चाहता हूँ। और ये जो है यहाँ पे आप हैं ये रीडिंग में, और आप अगर देखें तो you know जिस ढंग से आपने कपड़े डाले हैं, आप बहुत रिच हैं, not I am not saying money, लेकिन आपका जो नेचर है वो बहुत अच्छा है, भगवान की दया से आपके पास सब कुछ है और ये इंसान जो है कहीं ना कहीं डरते हैं आपकी तरफ आने के लिए, लेकिन अगले एक महीने में मुझे यही लगता है कि ये इंसान आपकी तरफ आएंगे, आपको some sort of a proposal देंगे, सम सॉर्ट ऑफ अ, अगर इन्होंने पास्ट में ऐसा बिहेव किया है कि आपको you know किसी के साथ में भी अफेयर किया है, ऑफिस के चक्कर में किसी के साथ पड़ गए, बच्चों के कारण कुछ प्रॉब्लम हुआ है, तो ये इंसान डेफिनेटली आएंगे, आपसे माफ़ी मांगेंगे, अ, आपको कहेंगे कि you know कि they are sorry and maybe आपको एक गिफ्ट लाएंगे, लेकिन बहुत जेंटल मैनर में, बहुत इमोशनल मैनर में ये इंसान आपको एक्सप्रेस करेंगे कि ये इंसान जो है आपसे प्यार करते हैं और आपको वापस चाहते हैं। And then you have the six of air है यहाँ पे, which is all about moving into calmer waters. जो भी टेंशन था, जो भी you know डगमग चल रही थी आपके लाइफ में, ये चाहते हैं कि ये सब जो है शांत हो जाए और आप दोनों जो है बहुत पॉजिटिवली टुवर्ड्स कामर वाटर, शांत शांति के तरफ, पॉजिटिविटी की तरफ जो है आप लोग जाएं। बहुत पॉजिटिव रीडिंग है पाइल नंबर थ्री।
विद इन वन मंथ ये इंसान जो है आपकी तरफ आएंगे। uh, जो भी प्रॉब्लम्स थी आपकी लाइफ में, शायद यू नो बहुत आप या आपके पार्टनर जो है इमोशनल स्ट्रेस से काफ़ी गो थ्रू हुए हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ लॉस हुआ है जो बहुत आ, मुझे कुछ देख के ही मुझे खुद भी इतना यू नो पेट में ऐसे गोला आ गया है। बच्चों को लेके कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, किसी को आपने खो दिया है, उन्होंने खो दिया है, बट बहुत तकलीफ़ से आप लोग गुजरे हैं, लेकिन थ्रू ऑल दिस ये इंसान जो है आप ही के बारे में सोचता है और आप ही को चाहता है। ये इंसान से जो है आपके लिए कुछ मैसेजेस एंड डिवाइन आपको यही कह रहा है कि this could be the one. यही इंसान है जो शायद आपके लिए बना हुआ है। ये इंसान के जो है आपके लिए कुछ मैसेजेस प्लीज़। ये इंसान आपको वही कहना चाहते हैं कि what you say is the truth, I am sorry that and I can't face it. तो जो आपने ये इंसान से कहा था वो सच्चाई थी, लेकिन ये इंसान में उतनी हिम्मत नहीं थी वो सच्चाई को एक्सेप्ट करने की। बैलेंसिंग द स्केल्स है, ये इंसान जो है आपको शायद दिख नहीं रहा है, लेकिन बिहाइंड द सीन्स कुछ ऐसा कर रहे हैं ताकि जो है बैलेंस आए आप दोनों के रिलेशनशिप में, जो अप डाउन हो रहा था उसमें जो है ये बैलेंस ला पाए। लुकिंग एट योर फोटोज़ हैं यहाँ पे, ये इंसान जो है आप पे आप पे स्पाई करते हैं, feeling lost and confuse without you. आपके बिना इनको समझ में नहीं आ रहा है कि क्या करना है। And then you have you show me the mirror of who I truly am and that scares me. आप जो है ये इंसान को उनकी सच्चाई बताते हैं और इनको जो है खुद की सच्चाई को एक्सेप्ट करने में तकलीफ़ होती है, इसीलिए शायद आपसे दूर भागे हैं। एंड लास्ट जो है यहाँ पे you are my queen, my everything. So this is all I have for pile number three. Uh, please do like, share, comment and subscribe. अगर आपको मेरा काम अच्छा लगता है तो uh, bell icon दबाएं तो कि नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगा तो आपको पता लगेगा। As always please do keep your energies and vibrations high. What you focus on is what you get and I will see in your next reading. Thank you so much.